हेलो फ्रेंड्स, मैं yogsadhak Ramesh आज आप लोगों के बीच मुखातिब हूँ Yoga-physics के अंतिम एपिसोड को लेकर। आज के इस अंक में भौतिक विज्ञान के तीन नियमों के बारे में चर्चा करूँगा, जो इस प्रकार हैं। पहला है फ्लूइड डायनेमिक्स, द्रव गति विज्ञान। दूसरा है circuit and antenna signal theory. Third है क्वांटम फिजिक्स। आज हम लोग बात करने वाले हैं फ्लूइड डायनेमिक्स यानी कि द्रव गति विज्ञान के बारे में। यह एक फिजिक्स का ऐसा रूल है जिसमें कि लिक्विड और गैस की गति कैसे होती है इसके बारे में अध्ययन किया जाता है। तो यह नियम हमारे योग में या मानव शरीर में योग के लिए कैसे यह अप्लाई हो रहा है इसके बारे में जानेंगे, समझेंगे। आज मानव शरीर में श्वसन, उत्सर्जन, परिसंचरण तंत्रों के माध्यम से कई तरह के ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है। इन क्रियाओं का संपादन हमारे शरीर में स्थित पंच प्राणों के माध्यम से होता है। ये पंच प्राण है प्राण, अपान, समान, उदान और व्यान। इनकी जो स्थिति है, ये पांचों प्राणों की रीढ़ की हड्डी में स्थित चक्रों के चारों ओर यह मंडराते रहते हैं। अर्थात जो हमारे शरीर में जो लिक्विड का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है यह तो पंच प्राणों के माध्यम से हो रहा है, यह क्लियर है। पर ये पंच प्राण हमारे शरीर में किस सिद्धांत के ऊपर कार्य करते हैं यह समझना बहुत ही आश्चर्यचकित कर देने वाला है। और सबसे बड़ी आश्चर्य की बात यह है कि कोई भी स्पेसिफाई नहीं कर सकता कि इसमें कौन सा सिद्धांत काम कर रहे हैं, जैसे कि फ्रैक्टल्स, फ्लूइड डायनेमिक्स, ऑडियोमेट्रिक और ऑप्टिक्स प्रिंसिपल। तो यहाँ पे यह समझना बहुत ही कठिन हो जाता है कि ये जो पंच प्राण है किस प्रिंसिपल के ऊपर काम करते हैं। और योग की कुछ ऐसी क्रियाएँ होती हैं कि जो साइंस की पकड़ से बाहर होती है। यौगिक चक्रों के आवाहन से जुड़े बीज मंत्र उच्चारण की सक्रियता एवं उनके स्रोत वास्तव में बहुत ही वैज्ञानिक ऑडियोमेट्रिक ट्रिगर हैं। यह सब वास्तव में संस्कृत सहित कई भारतीय भाषाओं के वर्णमालाओं के गले, जीभ, दांत और होठों के सामंजस्य से उत्पन्न ध्वनि को एक रूप में सुनियोजित मैट्रिक्स के रूप में देखा जा सकता है। तो इस नियम में हम लोगों ने जाना कि जो हमारा शरीर का जो द्रव और गैस का जो ट्रांसपोर्टेशन है या उसका गति हो रहा है हमारे शरीर में, वह पंच प्राणों से हो रहा है। और पंच प्राणों की बहुत ही विस्तृत कार्यविधि है, उसकी अलग से एक वीडियो बनानी पड़ेगी। आज के वीडियो के अंतर्गत जो दूसरा नियम है फिजिक्स का, वह है circuit theory, antenna and signal system. ये कैसे हमारे शरीर में उपयोगी हो रहे हैं या इसका उपयोग कैसे हो रहा है, इसके बारे में जानेंगे। सर्किट थ्योरी योगाभ्यास के अंतर्गत उपयोगी हस्त मुद्राएं एवं अन्य योग मुद्राएं सभी तंत्रिका तंत्र के सर्किट को सक्षम और सक्रिय करते हैं, जो कि हाथ और पैर के उंगलियों के टिप यानी कि ऊपरी भाग में अंतिम छोर न्यूरल बायो इलेक्ट्रिसिटी बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम देखें ज्ञान मुद्रा को, जिसमें कि हम अपने अंगूठे से अपने तर्जनी उंगली को ऊपरी जो दोनों टिप हैं उसको मिलाते हैं और तीनों उंगलियां फ्री रहते हैं, तो उसको मिलाने से जो हमारा तर्जनी है और अंगूठे के मिलने से अग्नि और वायु यानी कि फायर एंड विंड एनर्जी एक आइडियल लूप सर्किट का निर्माण करते हैं और शेष तीन उंगलियां खुले रहते हैं, जिससे ऊर्जा आउटसाइड डिस्चार्ज होता रहता है। इसी तरह जब yogsadhak मंत्र जप के दौरान किसी रुद्राक्ष या तुलसी के माला का उपयोग करता है, उससे वृत्ताकार पथ पर सकारात्मक स्पंदन उत्पन्न होता है और ध्यान के पश्चात जब उसी माला को वह अपने शरीर में धारण कर लेता है तो वह ऊर्जा पुनः साधक के शरीर में वापस आ जाता है। हम लोगों ने इस नियम के अनुसार समझा कि कैसे हमारे अलग-अलग उंगलियों के अंगूठे में मिलाने से कौन-कौन कैसे-कैसे सर्किट निर्माण होंगे। एक एग्जाम्पल के रूप में ज्ञान मुद्रा का एग्जाम्पल लेके आपको समझाया गया। इसी तरह से और भी अलग-अलग उंगलियों के मिलाने से अलग-अलग सर्किट का निर्माण होता है और उसी तरह से ऊर्जा एक आइडियल लूप का निर्माण करते हुए हमारे बॉडी में वो एक चक्र जैसा बन जाता है और वो हमारे शरीर में ही एक जगह से दूसरे जगह घूमते रहता है और शरीर को ऊर्जा देता है।
अगला एवं अंतिम जो नियम है फिजिक्स का, उसका नाम है क्वांटम फिजिक्स। क्वांटम फिजिक्स आप जानते हैं कि इसमें किसी भी पदार्थ के कणों की क्रिया पद्धति के बारे में अध्ययन किया जाता है और यह एक बहुत ही उच्च किस्म का सिद्धांत है, साइंस है। उसे अभी तक स्पष्ट रूप से समझा नहीं जा सका है। उसकी कुछ ही परतों के ऊपर से अभी वैज्ञानिकों ने पर्दा उठाया है। कुछ ही रहस्यों को उन्होंने जान पाया है अभी क्वांटम फिजिक्स में। तो इसका जो सिद्धांत है बहुत ही पेचीदा एवं अस्पष्ट है अभी। यह सिद्धांत योग के किस क्रियाकलाप में उपयोगी है, इसके बारे में जानेंगे। यह सिद्धांत सबसे जो प्रभावित जो तंत्र है हमारे या सिस्टम है हमारे शरीर का, इस सिद्धांत से वो है तंत्रिका तंत्र। और तंत्रिका तंत्र सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है हमारे meditation करने से, ध्यान करने से। तो ध्यान में तंत्रिका तंत्र कैसे रिस्पॉन्स करता है? किसी भी गहन अवलोकन प्रक्रिया में मुख्यतः तीन चीज़ों का समावेश होता है। एक पर्यवेक्षक होता है, दूसरा वस्तु और तीसरा अवलोकन प्रक्रिया। यही चीज़ें ध्यान में भी हम लोग करते हैं। ध्यान में क्या होता है? एक होता है ध्याता जो ध्यान कर रहा है, एक है ध्येय जिसका ध्यान किया जा रहा है, एक होता है ध्यान, एक वो प्रक्रम है या प्रोसेस है, विधि है। कहा जाता है कि समाधि के प्रक्रिया में ये तीनों एक ही में समाहित हो जाते हैं, यानी कि ध्याता, ध्येय और ध्यान तीनों एक हो जाते हैं समाधि की प्रक्रिया में। और इस तरह पर्यवेक्षक को उस वस्तु की संपूर्ण जानकारी हस्तगत हो जाता है। इन्हीं प्रक्रियाओं के माध्यम से हमारे प्राचीन संत, महर्षि, ऋषि अपने आसपास के संसार के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त किया करते थे। आज भी यह विश्वास किया जाता है कि किसी व्यक्ति में extra visual sense, sixth sense पाया जाता है, जिससे वह आगे पीछे की चीज़ों के बारे में जान जाता है, भूत भविष्य के बारे में जानकारी रखने लगता है वह, जिसका सिक्स सेंस सेंस डेवलप हो जाता है। साधारण लोगों के लिए चमत्कार से कम नहीं है यह। अतः हम योग से अपने सिक्स्थ सेंस को कैसे सक्रिय करें, सक्रिय करके आसपास में होने वाले कई घटनाओं के रहस्यों से पर्दा उठा सकते हैं। आशा है दोस्तों आपको यह Yoga-Physics का जितने भी एपिसोड्स हैं वो आपको पसंद आएंगे और आए होंगे। आपको अगर पसंद आए होंगे, आए हैं तो इसको आप लोगों तक पहुंचाइए। और यह एक, यह अंतिम पार्ट था Yoga-Physics के अंतर्गत, यह छठा पार्ट है और अंतिम है। तो इसके जो आगे के जो पांच एपिसोड्स हैं उसको भी आप देखें और आशा है एक एक करके हम जो physics के रूल्स हैं वो कैसे योग प्रक्रियाओं में शामिल हो रहे हैं इसके बारे में हम एक एक करके हर एक वीडियो में चर्चा किए हैं। तो आपसे बहुत ही आशा उम्मीद है कि इसको आप शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.